केवल सत्संग जाने से आपका नशा छूट सकता है सुनने में बड़ान होना सा लगता है लेकिन प्रभु का धनेवाद करते हैं आप सबी को जैमसी की सियों टीवी चैनल देख रहे हैं तमाम दर्शकों का हम स्वागत करते हैं और एक भाई हैं आज इनके साथ जानकर चलेंगे किस तरह से प्रभु येशु मसी का नाम इनके जीवन में आया और ये विभन प्रकार के नशे करते थे और परमेशों ने अनुरह किया कि ये तमाम नशों को ये छोड़ सके केवल और केवल उस सामर्थ के दोएरा जो सियोन प्रेट आवरे पास्टर आरल गुपता जी के वचन जो दिये जाते हैं बाईबल से उनको सुन करके ही प्रभु ने इन भाई के मन को बदला और ये आज नशे से आजाद हैं जानकर चलेंगे जै मसी की भाई मैं जीवन नगर से आता हूं जबसे मैं प्रभु में सियोन प्रेट आवर में आया हूं नशा से मुक्ती मिले है मेरे को सराब गुटका बीड़ी सिगरेट पीता था जो कि मैं बीते दिनों से आ रहा हूं और प्रभु के इस्तिति अराधनक और बचन को सुनके मेरे नशा से मुक्ती और छुटकारा मिला मेरे को क्या सियोन प्रेट आवर में किसी प्रकार के दवाई बगरा दी जाती है या आपने केवल वचन को सुनकर के ग्रहन करके प्रभु ने अपके मन को बदला यहाँ पे कोई दवा नहीं दी जाती है यहाँ पे मेरों के वाल इस्तिति अराधना और बचनों के द्वारा मेरों को छुटकारा मिला है नसे से तो अभी कैसा लगता है खुश रहते हैं यहाँ अपने जीवन में कि लोग आपके मित्रदोस्त आ जो लोग आपको पहले जानते थे वो कहते हूं आपने नाशा कैसे चोट दिढिते अपर यहाँ प्रभो एश्तु की गवाही देते हैं तो परिवार को कैसा लगता है परिवार भी बहुत खुशा है नसा छूड़ दिया हूँ मेरी पत्नी भी बहुत खुशा है जब से नसा छूड़ दिया हूँ वो भी भवन में जाने लगी है पहले प्रभुक नहीं मानती थी लेकिन वो भी अब भवन को जाने लगी और प्रभु को मानने लगी अब मेरा घर बढ़िया से चल रहा है धन्यवाद प्रभु का जो कि हमारे जीवन में काम किया है बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बातसीत करने के लिए प्रभु येशु का धन्यवाद करते हैं अब जितने इस वीडियो को देख रहे हैं इस वीडियो को लोगों तक पहुँचाएं शेर करें लाइक करें और कमेंट करके बताएं कि आपको ये गवाही कैसे लगी परमेशु कर दो